th class के प्यारे बच्चों, सभी को गुड इवनिंग। आज हम पढ़ते हैं सौरमंडल में पृथ्वी। अब ये सौरमंडल क्या है? सौरमंडल जैसे हमारा एक परिवार होता है ना, वैसे सौरमंडल के अंदर क्या होते हैं, सारे ग्रह, नक्षत्र, तारे ये सौरमंडल के अंदर ही आते हैं। ठीक है। अब सूर्यास्त के बाद, यानी कि हम कहते हैं ना आम भाषा में, अब सूर्य छिप चुका है, यानी सूर्यास्त के बाद आकाश को देखना कितना अच्छा लगता है। आसमान में पहले एक या दो चमकते बिंदु ही दिखते हैं, पहले सूर्यास्त के तुरंत बाद, लेकिन बाद में इनकी संख्या बढ़ती जाती है। आप उनकी गणना नहीं कर सकते, आप उनको गिन नहीं सकते। संपूर्ण आकाश यानी पूरा आकाश आसमान छोटी छोटी चमकदार वस्तुओं से भर जाता है, जिनमें से कुछ चमकीले होते हैं और कुछ धुंधले होते हैं। ऐसा प्रतीत होता है मानो आकाश में हीरे जड़े हो। इनमें से कुछ टिमटिमाते प्रतीत होते हैं, लेकिन अगर आप उनको ध्यान से देखेंगे तो आप पाएँगे कि इनमें से कुछ की टिमटिमाहट अन्य से अलग है। ये बिना किसी टिमटिमाहट के चंद्रमा के समान चमकते हैं। इन चमकीली वस्तुओं के साथ आप लगभग प्रतिदिन चंद्रमा को भी देखते हैं। यह अलग अलग समय पर अलग अलग आकार तथा अलग अलग स्थितियों में दिखाई देता है। क्या? चंद्रमा। आप पूर्ण चंद्र को लगभग एक महीने में एक बार देख सकते हैं। यह पूर्ण चंद्रमा वाली रात पूर्णिमा होती है। अब यहाँ प्रश्न बनता है, पूर्णिमा क्या होती है? यानी कि पूर्ण चंद्र को लगभग एक महीने के अंदर एक बार देखना, यानी ये पूर्ण चंद्रमा वाली रात पूर्णिमा कहलाती है। पंद्रह दिन के बाद, अब पूर्णिमा के बाद क्या होता है, चाँद धीरे धीरे घटना शुरू हो जाता है। पंद्रह दिन के बाद आप इसे नहीं देख पाते, किसे? चाँद को, चंद्रमा को। तो ये नए चंद्रमा की रात्रि अमावस्या होती है। ऐसी रात में अगर आसमान साफ है तो आप आसमान का अवलोकन अच्छी तरह से कर सकते हैं। क्या आपको इस बात पर आश्चर्य नहीं होता कि हम दिन के समय चंद्रमा एवं इन सभी छोटी चमकीली वस्तुओं को क्यों नहीं देख पाते? देखो यहाँ पर क्या हो गया, हम उन्हीं वस्तुओं को रात में चमकते देखते हैं, परंतु हम दिन में क्यों नहीं देख पाते? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सूर्य के अत्यधिक तेज प्रकाश के कारण रात के समय चमकने वाली वस्तुओं को हम दिन में नहीं देख पाते हैं। किसके कारण? सूर्य के तेज प्रकाश के कारण हम वो सभी चमकीली वस्तुएँ दिन में नहीं देख पाते हैं। सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएँ जो रात के समय आसमान में चमकती है खगोलीय पिंड कहलाती है। प्रश्न नंबर तीन बनता है यहाँ पे। पहला कौन सा बना? पूर्णिमा की रात। दूसरा अमावस्या। अब तीसरा क्या बनता है? सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएँ जो रात के समय आसमान में चमकती है खगोलीय पिंड कहलाती है। खगोलीय पिंड किसे कहते हैं?
सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएँ, कौन सा सूर्य आ गया, चंद्रमा आ गया, और वे सभी वस्तुएँ जो रात के समय आसमान में चमकती है, सारी सारी क्या कहलाती है? खगोलीय पिंड कहलाती है। कुछ खगोलीय पिंड बड़े आकार वाले तथा गर्म होते हैं। ये गैसों से बने होते हैं, इनमें गैस होती है। इनके पास अपनी उष्मा तथा प्रकाश होता है, जिससे वे बहुत बड़ी मात्रा में उत्सर्जित करते हैं, यानी क्या करते हैं, छोड़ते हैं इन्हें। इन खगोलीय पिंडों को तारा कहते हैं। अब प्रश्न बन गया, तारा किसे कहते हैं? सूर्य भी एक तारा है। तार, तारा किसे कहते हैं? कुछ खगोलीय पिंड क्या होते हैं? बड़े आकार के होते हैं, जैसे सूर्य होता है ना, बड़े आकार तथा गर्म होते हैं। ये गैसों से बने होते हैं। इनके पास अपनी ऊष्मा तथा प्रकाश होता है, जिसे वे बहुत बड़ी मात्रा में छोड़ते हैं। इन खगोलीय पिंडों को तारा कहते हैं। और सूर्य भी क्या एक तारा है। सूर्य क्या है? एक तारा है। रात के समय चमकते हुए अनगिनत तारे सूर्य के समान ही हैं। अनगिनत जिसे गिना न जा सके, लेकिन हमसे बहुत अधिक दूर होने के कारण हम लोगों उनकी ऊष्मा या प्रकाश को महसूस नहीं करते तथा वे अत्यंत छोटे दिखाई पड़ते हैं। आपने अवश्य ध्यान दिया होगा कि कुछ दूरी से देखने पर सभी वस्तुएँ छोटी दिखाई पड़ती है। अत्यधिक जहाज, अत्यधिक ऊंचाई पर उड़ रहा हवाई जहाज कितना छोटा दिखाई देता है। रात्रि में आसमान की ओर देखते समय आप तारों के विभिन्न समूहों द्वारा बनाई गई विविध आकृतियों को देख सकते हैं। ये नक्षत्र मंडल कहलाते हैं। अब प्रश्न बनता है, नक्षत्र मंडल किसे कहते हैं? रात्रि में आसमान की ओर देखते समय, जब हम रात में आकाश की ओर देखते हैं तो हमें क्या दिखाई देता है? बहुत से तारों के समूह, तारों के विभिन्न समूह द्वारा बनाई गई विविध आकृतियाँ होती है। जैसे हम देखते हैं ना, सप्तऋषि तारे देखते हैं, जैसे ये इस प्रकार के होते हैं सप्तऋषि तारे, ये सांकेतिक तारे हो गए, ये ध्रुव तारा हो गया। आकृतियों को देख सकते हैं, ये नक्षत्र मंडल कहलाते हैं। अरसा मेजर या बिग बियर इसी प्रकार का एक नक्षत्र मंडल है। बहुत आसानी से पहचान में आने वाला वाला कौन सा? सप्तऋषि। सप्त हो गया सात ऋषि संत। यह सात तारों का समूह है, इसे कहते हैं सप्तऋषि। जो।